नमस्कार, Sadhna News के खास कार्यक्रम Cross Fire में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रदेश कांग्रेस के कद्दावर नेता सत्यदेव कटारे जी से। कटारे जी, चुनाव की बेला बिल्कुल नज़दीक आ चुकी है और कांग्रेस के बारे में ये कहा जा रहा है कि अभी तक तैयारियां जो हैं नहीं हुई हैं।
जी। नहीं, बिल्कुल गलत कहा जा रहा है। कांग्रेस की तैयारियां तो सभी दलों से आगे हैं। मध्य प्रदेश में सत्तारूढ़ दल अभी तक तैयारी नहीं कर पाया। हमारी चुनाव अभियान समिति बन चुकी, हमारी चुनाव समिति बन चुकी, हमारे लिए मीडिया मैनेजमेंट के लिए कमेटी बन चुकी, हमारी घोषणा पत्र समिति बन चुकी, हमारी आरोप पत्र समिति बन चुकी, और इतनी ही नहीं बन चुकी, हमारे बहुत सारे टिकट भी ऑलमोस्ट फाइनल हैं जिनको अभी घोषित नहीं किया गया है। तो ये सब चीज़ें हैं और रणनीति के अनुसार सब काम हो रहा है। हमारी पार्टी की तैयारी तो बहुत आगे है, बीजेपी की बल्कि तैयारी नहीं है।
ये भी कहा जा रहा है कि सिंधिया जी को पूरा चुनाव अभियान का, जिसको कहें कि कमान देने की बात की जा रही थी, परंतु सिंधिया जी को पूरी तरह से चुनाव अभियान की कमान नहीं दी गई है। बहुत सारी समितियां बना दी गई हैं और उसमें समन्वयक के रूप में कमलनाथ जी को लाया गया है, ऐसा क्यों?
नहीं, देखो, दो चीज़ें अलग अलग हैं। एक इलेक्शन कैंपेन हो गया, एक इलेक्शन मैनेजमेंट हो गया। मैनेजमेंट में मीडिया मैनेजमेंट हो गया और बहुत सारे मैनेजमेंट होते हैं, आप जानते हैं। तो election management coordination Kamal Nath ji देखें, कमलनाथ जी सीनियर लीडर हैं और मध्य प्रदेश के वरिष्ठतम नेता हैं, तो इसलिए उनका उपयोग जरूरी है और हाईकमान ने उनको सही सोच के ये जिम्मेदारी दी है। और ये पहला चुनाव होगा जिसमें कमलनाथ जी समन्वय की भूमिका में किसी चुनाव में हैं, तो निश्चित रूप से उनका उपयोग भी बहुत जरूरी है। और पूरा का पूरा अभियान इलेक्शन कैंपेन का जो कंप्लीट काम है वो कमेटी सिंधिया जी उसके चेयरमैन हैं और वो कमेटी उनके जिम्मे है और पूरा काम वो वही देखेंगे।
हम्म। पहले इतनी कमेटियां कभी नहीं बनी कि एक स्क्रीनिंग कमेटी, एक चुनाव प्रबंधन कमेटी, एक चुनाव अभियान समिति कमेटी, एक घोषणा पत्र कमेटी, मतलब इतनी कमेटियां हो गई हैं कि समझ में नहीं आ रहा कि मूल कमेटी कौन सी है।
देखो, ये पुराने टाइम से ही रही है, कैंपेन कमेटी हमेशा पुरानी कमेटी है, चुनाव अभियान समिति हमेशा रही है, चुनाव समिति हमेशा रहती है। चुनाव समिति के अध्यक्ष हमेशा कांग्रेस का जो अध्यक्ष रहता है प्रदेश का वो रहता है और वो कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में है वो समिति, तो इसलिए वो उस समिति का काम अलग है। और जो चुनाव अभियान समिति है ये हमेशा रहेगी। बाकी जो समितियां बनाई मीडिया के लिए, एक मीडिया मैनेजमेंट कमेटी बना दी, वही ठीक है चलो मीडिया, घोषणा पत्र समिति ये अलग बनती रही है, ये हमेशा बनती रही।
घोषणा पत्र समिति, आरोप पत्र समिति,
आरोप पत्र समिति हमेशा जो हमारा विधानसभा का नेता रहा है, यदि हम अपोजिशन में रहे हैं तो आरोप पत्र वही बनाने का काम करता रहा है, तो वो बनती रही है। और घोषणा पत्र भी होता है, हर साल हर चुनाव में जारी होता है, तो घोषणा पत्र के लिए भी हर साल हर चुनाव में, साल मीन्स हर चुनाव में घोषणा पत्र समिति बनती रही है, इसलिए इसमें कुछ अतिरिक्त नहीं है।
कहा यह भी जा रहा है गुटबाजी अभी भी कम नहीं हुई है।
नहीं, अब इतनी बारीकी से मीडिया को देखना भी नहीं चाहिए। गुटबाजी देखना तो बीजेपी की देखो ना, जहाँ तलवारें चल रही हैं, जहाँ एक को मंच पे गिरा देते हैं दूसरे को बैठने नहीं दे रहे हैं, एक के काले झंडे दिख रहे हैं, किलोमीटर बट गए हैं। अभी भिंड में और मुरैना में मुख्यमंत्री जी की यात्रा हो रही है, उसमें किलोमीटर बटे हुए हैं कि किलोमीटर सत्ताईस से किलोमीटर उनतीस तक स्वागत ये करेंगे, किलोमीटर तीस से किलोमीटर पैंतीस तक स्वागत वो करेंगे। तो वहाँ देखो गुटबाजी, यहाँ कोई गुटबाजी नहीं है।
नहीं, पर यहाँ पीसीसी के सामने ही तलवारें चल रही हैं, बेल्ट चल रहे हैं, लात घूसे चल रहे हैं।
नहीं, वो यूथ कांग्रेस का चुनाव था और जब कोई चुनाव होगा तो उसमें प्रतिस्पर्धा ज़्यादा हो जाती है और उसमें लोग कभी कभी मर्यादा से नीचे चले जाते हैं। हमारे लोग भी चले गए थे तो वो एक अलग चीज़ हो गई। लेकिन जहाँ चुनाव लड़ने का सवाल है, वहाँ सारे लोग सब एक होकर के सभी दृष्टि से लक्ष्य रखे कि हमको 2013 जीतना है, उसके लिए काम कर रहे हैं।
और कहा यह भी जाता है कांग्रेस में तो जिसकी लाठी उसकी भैंस।
नहीं, ये तो प्रजातंत्र में ही है जिसकी लाठी उसकी भैंस, कांग्रेस में काहे को? तो वो तो उसमें कोई नहीं, जिस, जिसके लिए बहुमत आएगा वो सरकार बनाएगा। कांग्रेस का बहुमत आ गया तो हम सरकार बनाएँगे। तो हम, हमारी लाठी जनता के हाथ में है, इसलिए जनता की लाठी और जनता की भैंस।
ये भी कह रहे हैं कि जो भी अभी समितियाँ बनी हैं इनमें काफ़ी विलंब हुआ और विलंब की यही वजह है कि कुछ नेता आपके नाराज़ थे, उनने जाके दिल्ली हाईकमान से शिकायतें की। उन शिकायतों के बाद उन लोगों को कहा जाए नई समितियों में एडजस्ट किया गया है, परंतु उसके बाद भी नाराज़गी बरकरार है। बात कर लें सुरेश पचौरी जी की, तो उनको सिर्फ कह दिया गया है कि आप घोषणा पत्र बनाइए और जो चुनाव की जो समिति होती है मुख्य, उसमें उनका नाम ही नहीं है।
हम्म। पचौरी जी मध्य प्रदेश कांग्रेस के पहले अध्यक्ष रहे हैं। पचौरी जी के नेतृत्व में एक चुनाव हुआ है। पचौरी जी केंद्र सरकार में मंत्री रहे हैं, अनुभवी नेता हैं। उनके बैठ के ही तो ये समितियाँ बनी हैं दिल्ली में। जो दिल्ली में समितियाँ बनी हैं, जिस समय समितियों का डिसीजन हुआ है, उसमें पचौरी जी भी शामिल थे, सत्यव्रत चतुर्वेदी जी भी शामिल थे, सिंधिया जी भी शामिल थे, सारे नेताओं ने मिलकर तय किया है। और उस तय करने में चूँकि पचौरी जी के पास दिल्ली की भी कुछ जिम्मेदारी है, तो उस जिम्मेदारी के साथ साथ वो मध्य प्रदेश में इतनी ही जिम्मेदारी निभा सकते थे। बाकी टिकट वितरण में और सारी चीजों में उनकी भागीदारी बराबर है, उतनी रहेगी।
पर ऐसा तो नहीं कि ये कम भागीदारी कहीं इस बात को जन्म दे दे कि ठीक है अब आप ही लड़ लो चुनाव, देखते हैं कैसे जीतो।
नहीं नहीं, सब नेताओं की पर्याप्त भागीदारी है और सभी नेताओं को जिम्मेदारी से काम करना है, ये हाईकमान के निर्देश हैं और सब नेता उसी तरह से काम कर रहे हैं।
दिल से ना करके सिर्फ ऊपरी तौर पर दिखावा हो रहा।
ऐसा सोचना नहीं चाहिए, हम लोग तो ऐसा सोच ही नहीं रहे ना, ऐसा सोचने की जरूरत है, ऐसा सोचने की आवश्यकता नहीं है। सब लोग लगन से काम कर रहे हैं और सभी लोगों को मालूम है। अंततः कांग्रेस तो सबकी है, यदि कांग्रेस हार गई तो वो हारे हैं, ऐसा नहीं होगा कि वो हार गए और हम जीत गए, सभी हार जाएँगे। तो इसलिए सबको समझ में आ रहा है कि हमें कांग्रेस जिताना है तो सबकी जीत है।
मतलब दस साल का जो वनवास है बहुत हो गया।
बहुत हो गया, असहनीय हो गया है। हम लोगों को हुआ है सो हुआ है, हमारे कार्यकर्ताओं को हुआ है। और एक बात बताएँ प्रकाश जी, सच बात यह है कि यदि कोई नेता भी कहना चाहे ना कि तुम लाइन से हटके काम करो, तो कार्यकर्ता इस बार सुनने को तैयार नहीं है। कार्यकर्ता लाठी लेके दौड़ेगा उस नेता पे, कपड़े फाड़ देगा, बोले तुमने कांग्रेस चौपट कर दी, तुम तो बैठे हो भोपाल में, अब हम तो कांग्रेस को जिताएँगे। तो जो निष्ठावान कांग्रेसी है वो सुनने को ही तैयार नहीं है, बिल्कुल लगन से काम कर रहा है।
ये भी कह रहे हैं कि कांग्रेस में भले ही अब ये एकजुटता दिख रही हो सारी चीज़ें, पर जैसे ही चुनाव नज़दीक आएंगे टिकट वितरण होगा और उसके बाद फिर विस्फोट शुरू हो जाते हैं, बागी होना और दूसरे दलों से टिकट लेके चुनाव लड़ना।
नहीं नहीं, ये बागी होना नेताओं का काम नहीं होता। देखो, बागी तो जो हमारी प्रवृत्ति है वो होती है, बागी होना, दल बदल होना। अभी जैसे चुनाव के पहले तीन विधायकों ने दल बदल कर लिया, बहुजन के ने किया, एक निर्दलीय ने किया, एक हमारे कांग्रेस के ने किया।
तो ये किसी नेता ने थोड़ी करवा दी। इसी तरीके से कोई नेता के कहने से कोई बागी नहीं होता है। लेकिन ये मान के चलिए कि इस बार टिकट अच्छे लोगों को दिया जाएगा। अच्छे की परिभाषा ये है कि उस विधानसभा क्षेत्र में जो हमारे पास तीन अधिकतम जीतने वाले लोग होंगे या तीन अधिकतम तगड़ी फाइट देने वाले लोग होंगे, उनमें से ही किसी एक को टिकट मिलेगा।
यही सारी चीज़ें अच्छी चल रही हैं तो लोग आपके यहाँ से छोड़ के जा क्यों रहे हैं? राकेश चौधरी जी किस तरीके से छोड़ के गए हैं, ये सर्वविदित है।
कौन गया छोड़? देखिए, अब मैं किसी की पृष्ठभूमि में नहीं जाना चाहता हूँ। राकेश चौधरी कांग्रेसी कभी थे ही नहीं। उनके पिताजी बीजेपी के थे, उनके पिताजी पहले सोशलिस्ट रहे, वो हमेशा गैर कांग्रेसी रहे, हमेशा कांग्रेस के विरोध में रहे। उनको तो कांग्रेस में लाया गया, कांग्रेस में उनको आस्तीन में रखा गया और आस्तीन में पालते रहे, और आस्तीन में पलते पलते उन्होंने आस्तीन में ही काट लिया। तो वो कांग्रेसी कभी थे ही नहीं। उनको जो करना था, जिस काम के लिए लाया गया था, वही काम वो करके गए।
पर ऐसे कई नेता हैं जो दूसरे दलों से आपके यहाँ आए हुए हैं और इस समय बड़े बड़े पदों पर।
नहीं, दूसरे दलों से आए हुए हमारे यहाँ निष्ठा से काम कर रहे हैं। हमारे यहाँ समाजवादी बहुत सारे लोग दिल्ली तक में बैठे हुए हैं। जमुना देवी जी समाजवादी थी, मोतीलाल वोरा जी समाजवादी थे। तो हमारे यहाँ तो दूसरी पार्टियों के लोग आए क्योंकि कांग्रेस एक विचारधारा के साथ आंदोलन है, उसमें दूसरे दल के लोग आते हैं जो विचारधारा से मेल खाते हैं, वो यहाँ काम करते हैं और उनको खुला वातावरण मिलता है काम करने का। तो यहाँ ऐसी कोई बात नहीं रहती है।
पर इस आंदोलन में अगर मान लीजिए विपरीत धारा पैदा हो जाए, जैसे कि कांग्रेस में पहले भी हुई है कि कांग्रेस टूटी तो कहीं इंदिरा कांग्रेस बन गई, फिर तिवारी कांग्रेस बन गई, कभी माधव कांग्रेस बन गई, ऐसी कई कांग्रेसें बनी हैं।
उसके बाद भी कांग्रेस तो एक ही रही, जितनी कांग्रेस बनी वो सारी कांग्रेस लुप्त हो गई। अंततः जो मूल कांग्रेस थी वही कांग्रेस रही।
पर तृणमूल तो है अभी, तृणमूल।
कौन सी? नहीं तो तृणमूल ठीक है, बंगाल में बनी रही, उसमें क्या है? बंगाल में वो एक कांग्रेस बनी रही। बंगाल देखो, कुछ बॉर्डर स्टेट हमारी ऐसी हैं कि जो रीजनल पार्टियों को प्रेफर करते हैं। कश्मीर है, कांग्रेस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है। बंगाल है, कम्युनिस्ट है और ये टीएमसी बन गई। तमिलनाडु है, और भी बॉर्डर स्टेट्स हैं जिनमें कहीं कहीं रीजनल पार्टियां हैं। कुछ बीच की स्टेट्स में भी आ गई रीजनल पार्टियां जहां कांग्रेस वीक हो गई है। तो ऐसी स्थिति नहीं है कि जहां कांग्रेस के समानांतर कोई पार्टी खड़ी हो गई हो। कांग्रेस हमेशा सबसे आगे है और जितने भी कांग्रेस से नेता अलग हुए वो या तो समाप्त हो गए या फिर वापस कांग्रेस में आ गए।
इस मिथक को कितना सच मानते हैं आप कि जिस स्टेट में कांग्रेस लगातार दो बार या तीन बार नहीं आती है, उसके बाद कांग्रेस उस स्टेट से साफ हो जाती है?
हम्म। प्रजातंत्र में ये वास्तविकता भी है, कई बार ऐसा होता है कि हम लगातार तीन चुनाव हार गए और जो पार्टियां जीती हैं वो हमारी कीमत पे जीती हैं, हमारा वोट ले गई और हमारा सपोर्टर ले गई और हमारे कार्यकर्ता भी ले गई।
हम्म।
तो जब हमारा कार्यकर्ता ही चला जाएगा तो हमारे पास चुनाव लड़ने वाला मटेरियल ही नहीं बचेगा। जैसे उत्तर प्रदेश में हुआ, हमने समझौता करके हमारी पार्टी ने उस समय के जो भी हाईकमान या लीडर रहे हों गलत निर्णय ले लिया था। 89 में समझौता किया, फिर काशी राम जी से समझौता किया, उस समझौते में कांग्रेस चली गई और जो पार्टियां खड़ी हुई वो कांग्रेस की कीमत पर खड़ी हुई और कांग्रेस को डिफीट दे के परास्त करके खड़ी हो गई और कांग्रेस के पूरे सपोर्टर्स को ले गई।
तो अब ये कह सकते हैं कि पश्चिम बंगाल, फिर यूपी, फिर बिहार, अब कहीं मध्य प्रदेश तो नहीं हो रहा कहीं ऐसा?
नहीं हो पाएगा।
बिल्कुल नहीं हो पाएगा, कतई नहीं हो पाएगा।
क्यों है इतना आत्मविश्वास?
इतना आत्मविश्वास इसलिए है कि शिवराज सिंह जी के दस साल के कुकर्म हम देख रहे हैं और हम लोग पूरी निष्ठा से नीचे काम कर रहे हैं, हमारे नेताओं के काम को देख रहे हैं।
ये जो सारी चीज़ें कही जा रही हैं, लोकप्रियता तो बीजेपी की कोई कम हो नहीं रही। जितने भी प्री पोल सर्वे आ रहे हैं उनमें तो साफ तौर पर ये कहा जा रहा है कि सब बीजेपी फिर से सत्ता में आ रही है।
बिल्कुल सही बात है। आप हमें एक जिला बता दीजिए जो बीजेपी के लिए सर्वाधिक लोकप्रिय और ताकतवर जिला है, वो बता दीजिए कौन सा है मध्य प्रदेश में, उसी जिले पे बात करें। यूँ तो पूरे मध्य प्रदेश में बीजेपी जीत रही है, हम, हम चलो मान लेते हैं, लेकिन हम तो ये जानना चाहते हैं कि बीजेपी के लिए सर्वाधिक ताकतवर जिला कौन सा है जहां वो।
भोपाल इंदौर को ही ले लें तो।
भोपाल में स्थिति देख लीजिए, भोपाल में इनके मंत्रियों की हालत है, इनके विधायकों की हालत है। बीजेपी खुद 40 परसेंट टिकट बदलती घूम रही है। जब इतनी लोकप्रिय है पार्टी, इतने लोकप्रिय हैं उनके मुख्यमंत्री, इतना सारा विकास कर दिया है, तो 40 परसेंट टिकट बदलने की क्यों सोच रहे हैं? तो जिसको देंगे वो जीत जाएगा। इसका मतलब ये है कि जो ऊपर है वो नहीं है नीचे, जनता में कुछ और है, जनता परेशान है और जनता परेशान है वही जवाब देगी।
और क्या इश्यूज हैं जो आपको लगता है कि जिनसे बीजेपी जो है कमजोर है?
कि नीचे तक भी करप्शन इस लेवल पर है, इस सीमा तक है, इनके सारे नेताओं के पैसे थाने से बंधे हुए हैं। इनके जो बीजेपी का एमएलए बन गया है वो या एमएलए से हार गया है, तो हार गया है उसको भी इनकी पार्टी एमएलए मानती है, तो उसके विधानसभा क्षेत्र में कंट्रोल की दुकान से पैसा उसका बंधा है, मध्यान्ह भोजन वाली संस्थाओं से पैसा उसका बंधा है, थानों से पैसा उसका बंधा है, तहसील से पैसा उसका बंधा है। ये सारा का सारा करप्शन जो हो रहा है जनता देख रही है, और उसी जनता ही से तो आ रहा है। तहसीलदार अपनी तनख्वाह में से देगा नहीं, ना थानेदार देगा, वो उसमें से निकाल रहा है और उनको दे रहा है और अपनी जेब में रख रहा है। तो करप्शन इस लेवल तक पहुंच गया है कि लोग उसको प्रत्यक्षदर्शी हैं और देख रहे हैं कि कैसे बीजेपी के नेता जो टूटी साइकिल पे चलते थे, आज पजेरो, स्कॉर्पियो और जानो कौन सी गाड़ी मर्सिडीज में चलने लग गए। तीसरी बात है इनकी बिजली और लॉ एंड ऑर्डर। बिजली के लिए अभी इन्होंने खरीद के शुरू किया है, खरीदने के बावजूद भी ये 24 घंटे बिजली कहीं नहीं दे पा रहे। खुद राजधानी में भी 24 घंटे नहीं दे पा रहे हैं, कटौती हो जाती, चाहे एक घंटे की हो चाहे आधे घंटे की हो पर डे। और पड़ोस के जिले में चले जाओ या राजधानी के गांव में चले जाओ तो वहाँ स्थिति अलग है, साफ सीन दिख जाता है। तो ये चीज़ गांव के लोग देख रहे हैं। और लॉ एंड ऑर्डर की हालत इतनी खराब है कि जिसको तो कह ही नहीं सकते हैं, कौन सी घटना का वर्णन करें। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से जनता बदलाव चाहती है।
केंद्र में भी तो कांग्रेस अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही है, महंगाई आसमान छू रही है, पड़ोसी जो आपके मुल्क हैं वो आपको आंखें दिखा रहे हैं, जो अर्थव्यवस्था की हालत है वो आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से डॉलर जो है नित दिन नई ऊंचाई छूता जा रहा है, रुपया जो है नीचे गिर रहा है। ये सब कारण और भ्रष्टाचार वहाँ पर भी है।
तो केंद्र का चुनाव थोड़ी हो रहा है, जब केंद्र का चुनाव आएगा तब इन चीज़ों का जवाब हमको जनता को देना पड़ेगा और उसका जनता आकलन करके फिर हम लोगों को सजा देगी या हम लोगों को पुरस्कार देगी, तो वो अपनी जगह है। लेकिन अभी चुनाव हो रहा है मध्य प्रदेश का, शिवराज सिंह जी के लीडरशिप का। तो अभी के चुनाव की जो घटनाएं हैं जिन पर वोट जनता को करना है, जिनको देख करके, आप जब गणित की कॉपी जांचते हैं ना तो उसमें गणित की कॉपी के ही तो नंबर देंगे। जब आप ज्योग्राफी की कॉपी जांचेंगे तो ज्योग्राफी देख के उसमें नंबर देंगे। जब आप इंग्लिश की कॉपी जांचेंगे तो उसमें इंग्लिश की कॉपी देख के नंबर देंगे। तो आप अभी जनता देख रही है मध्य प्रदेश सरकार को, उनके करप्शन को, उनके फेलुअर को, उसको देख करके वोट करेगी। जब छह महीने बाद चुनाव उसका आ जाएगा तब दिल्ली के हिसाब से सोचेगी।
बीजेपी ये भी कहती है कि साहब कांग्रेस शिवराज जी के नाम पर बहुत घबराती है।
बीजेपी वालों को ये तय कर लेना चाहिए, पहले शिवराज के नाम पे हम लोग घबराते हैं कि मोदी के नाम पे घबराते हैं या किसी के नाम पे नहीं घबराते हैं, वो खुद आपस में तय करें। कांग्रेस में किसी को लेके घबराहट नहीं है।
कांग्रेस में ये बात भी उठी थी, खुद नेता प्रतिपक्ष विधानसभा में अजय सिंह जी जो हैं, उन्होंने ये कहा था कि साहब टिकट वितरण जो है बहुत जल्दी करना चाहिए और उन्होंने कहा था जुलाई में ये टिकट वितरण हो जाएगा, क्यों नहीं हो पाया?
हम्म देखो, दो चीजें हुई, टिकट का अनाउंस करना और टिकट को फाइनल कर लेना।
हम्म।
तो लगभग सौ के टिकट हमारी पार्टी के फाइनल हो गए और लोगों को संकेत हैं, वो अपने क्षेत्रों में काम कर रहे हैं। और जो बाकी टिकट हैं वो भी फाइनल होने की स्टेज पे हैं। रणनीति के अनुसार कई बार हमको टिकट फाइनल करने के बाद भी रोकना होता है कि सामने वालों का अनाउंस होने दो, बीजेपी किसे दे रही है, बीएसपी किसे दे रही है, समाजवादी किसे दे रही है, फिर हम दें। आप भी तो ट्रंप का कार्ड तब डालते हो ना जब बाकी लोग डाल देते हैं, तब उससे हैवी जब तांस आप पे रखा हुआ है तो उसके बाद दोगे, नहीं तो पहले आप कोई छोटा तांस डाल दोगे। तो इसलिए हमारी पार्टी की रणनीति के अनुसार काम चल रहा है और टिकट वितरण भी रणनीति के अनुसार हो रहा है।
नहीं, पर ये नहीं लगता कि उससे प्रचार के लिए जो भी उम्मीदवार है आपका उसको समय कम मिलता है?
नहीं, अभी सारे लोग प्रचार कर रहे हैं, फिर फिर टिकट मिलने के बाद एक प्रचार करने लग जाता है, बाकी बैठ जाते हैं।
या टांग खींचने लगा,
अभी अभी नहीं, टांग खींचने वाला काम तो खत्म है इस बार। इस बार कार्यकर्ता ही तैयार नहीं टांग खींचने को। इस बार कार्यकर्ता टांग खिंचाऊ नेताओं को बाहर कर देगा।
मतलब जीतना है किसी भी कीमत पर,
हाँ, कार्यकर्ता हमारा इस समय आक्रामक मूड में है,
मतलब जीत किसी भी कीमत पे।
जीत किसी भी कीमत पे।
जो केंद्र की सरकार है वो यहाँ उतनी मदद नहीं कर पाती, चाहे वो मध्य प्रदेश जैसे पिछड़े राज्य को अगड़े पंक्ति में रखने की बात हो, तो सड़कों की बात हो या फिर अन्य पैकेजेस देने की बात हो, तो वहाँ कहाँ आगे दिखती है?
अच्छा प्रकाश जी, आप बताओ, आपका अनुभव भी तीस साल का है पत्रकार का, हमें बताइए केंद्र सरकार से पैसे लेने के नियम या जो सिस्टम है, आप भी जानते हो कैसे बना हुआ है, कितने सालों से बना हुआ है। आप अपना जो भी पैसे लेना है, जिस डिपार्टमेंट को भी अपना प्रोजेक्ट बनाएंगे, आपकी मैचिंग ग्रांट है तो अपने बजट में प्रावधान करेंगे, नहीं है तो अपने प्लान में प्रावधान करेंगे, अपने प्लान को फिर आप वहां भेजेंगे पूरी फॉर्मेलिटीज के साथ, जो फॉर्मेलिटीज होती हैं, और उसके बाद वहां से आपको पैसा मिलेगा। लेकिन हम आपको ये बता सकते हैं, अगर आप यही दिखा रहे हैं तो एक दिन ये दिखा दीजिए कि पिछले पचास साल में मध्य प्रदेश को केंद्र से कितना पैसा मिला और पिछले दस सालों में केंद्र से मध्य प्रदेश को कितना पैसा मिला, दोनों को दिखा दो, सीन क्लियर हो जाएगा कि इस दस साल में जो पैसा मिला है मध्य प्रदेश को पचास सालों में मिले पैसे से ज्यादा है।
प्रदेश सरकार के मंत्रियों के बारे में आपकी क्या राय है?
महान लोग हैं, अली बाबा चालीस चोर, उनमें से कौन बड़ा चोर है, कौन छोटा चोर है, ये फैसला आ, हम नहीं कर पा रहे हैं। पर जिसको भी देखो एक से एक महान चोर है, कोई उसमें वो नहीं है और बड़ी दमंगई से चोरी करते हैं, चोरी और सीना चोरी।
जब ये इतने खराब परफॉर्मेंस है तो वो आखिर किस आधार पर कह रहे हैं कि उनकी बहुमत आ जाएगा, वो लोग फिर से सत्ता में आ जाएँगे?
नहीं, इतने खराब परफॉर्मेंस के बाद ही इतनी गलतफहमी होती है, जैसे हमको 2003 में थी। तो अच्छे परफॉर्मेंस के बाद तो आदमी आकलन भी करता रहता है, थोड़ा सतर्क भी रहता है। नौ दस साल हो गए, गरूर भी हो जाता है, उनको लगता है कि हम तो जीतने के लिए बने, मंत्री बनने के लिए बने, और नहीं बनेंगे तो क्या हो जाएगा, ये गरूर रहता है। इस गरूर में सारी बातें होती हैं तो ठीक है, वो जो कह रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अब टाइम कितना बचा है, अब तो साठ दिन का भी टाइम नहीं बचा है, सामने आ जाना चाहिए।
और ये बात भी उठ रही है कि साहब कांग्रेस ज़रूर कहती है कि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति खराब है। अगर ये बात केंद्र के परिप्रेक्ष्य में वो लोग तुलना करते हैं तो कहते हैं साहब इनकी जहाँ कांग्रेस की सरकारें हैं वहाँ भी तो लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं है।
देखो, हम अगर ऐसे घटनाएँ गिनाएं, सतना के अस्पताल से एक बच्चे को कुत्ता उठा ले जाता है, शिवपुरी के अस्पताल से एक बच्चे को सुअर उठा ले जाता है। ऐसी घटनाएँ मध्य प्रदेश में 50 से अधिक हैं। ये law and part of the law and order ही है। एक एसपी के भोपाल में, राजधानी में एसपी पर अटैक करते हैं गुंडे लोग, आंख फोड़ देते हैं। अभी तक पूरे गुंडे नहीं पकड़े गए उसमें। एसपी का तबादला एरिया बदल दिया जाता है। मुरैना में एक एसपी को गुंडे लोग मार ही देते हैं, माइनिंग माफिया। कम से कम एक दर्जन जगह पर माइनिंग माफिया ने पुलिस अधिकारियों पर ट्रेलर, ट्रैक्टर, जेसीबी चढ़ाने की कोशिश की। ये लॉ एंड ऑर्डर दर्शाता है। और ये ये चीजें मतलब क्राइम तीन तरह का होता है, सामान्य क्राइम हो गया, हीनियस क्राइम हो गया और एक्सीडेंटल क्राइम हो गया। तो ये एक्सीडेंटल क्राइम नहीं है, ये जनरल क्राइम नहीं है, ये हीनियस क्राइम है। ये अपराध इस तरीके का है जो लॉ एंड ऑर्डर को चुनौती देता है। नॉर्मल क्राइम हो, जनरल क्राइम हो, तो वो लॉ एंड ऑर्डर को चुनौती नहीं देता, वो हर राज्य में होता रहा है। एक्सीडेंटल क्राइम हो तो बोले धोखे से हो गया, तो ये वो भी नहीं है। पर ये तो चुनौती देकर के जो क्राइम हो रहा है मध्य प्रदेश में, ये लॉ एंड ऑर्डर को चुनौती दे रहे हैं और सरासर चुनौती दी जा रही है। इंदौर में तो गुंडे घुस रहे हैं थाने में। अभी अभी आप इससे जरा बड़ी बात क्या समझेंगे कि लोग बलात्कार करते हैं जोधपुर में और संरक्षण आके इंदौर में और भोपाल में ले लेते हैं, चाहे बाबा हो चाहे कोई और हो, और सरकार उनको पूरी तरीके से संरक्षण दे रही है। तो अब इससे ज्यादा इससे ज्यादा अपराधियों की पनाहगाह मध्य प्रदेश से और कहाँ हो सकती है?
कहा यह जा रहा है कि आसाराम जी ने चूँकि आपके ही लीडरों के खिलाफ बोला तो इसलिए उनको सजा मिली है।
हमारे लोगों के खिलाफ बोला इसलिए वो लड़की बोल रही है। उस लड़की के साथ क्या किया है पहले उसकी बात होना चाहिए ना। जबान उनकी दिन भर खुली रहती है, वो चाहे जिसके खिलाफ बोले उसकी कोई बात नहीं है। पर सवाल यह है कि उन लड़कियों के साथ क्या कर रहे हैं जो रिपोर्ट कर रही हैं उनके खिलाफ।
और जो बोल रहे थे अब उसका परिणाम मिल रहा है, वो जेल में है।
यहाँ की सरकार तो कह रही है कि हमने कोई प्रोटेक्शन नहीं दिया है इनको,
प्रोटेक्शन नहीं दिया है तो इंदौर में कैसे एक चौहत्तर, एक सौ चौहत्तर एकड़ पर कब्जा किए बैठे हैं? कैसे भोपाल में वो डटे हुए थे, बगैर प्रोटेक्शन के डटे हुए थे? इतनी बड़ी सिक्योरिटी कौन ने दे रखी थी?
पर अब उनके यहाँ मोदी जी ने ही उन पर कार्रवाई कर दी, आसाराम पे तमाम।
का आसाराम का अपना अलग झगड़ा हो सकता है। मैंने तो मध्य प्रदेश का जिक्र किया है कि मध्य प्रदेश अपराधियों की पनाहगाह है, आसपास के लोग अपराध करते हैं दूसरे राज्यों से और मध्य प्रदेश में आके संरक्षण ले लेते हैं। आप ये बताइए, भोपाल का गृह मंत्री है, गृह मंत्री के थाने में जाकर के पुलिस को मारा भोपाल के गुंडों ने, बीजेपी की थे, यहाँ बजरंग दल के लोगों ने दूसरी जगह भी पुलिस को मारा, तो ये सब क्या है?
कहा यह जा रहा है अंडरवर्ल्ड की या डकैतों की गतिविधियाँ तो कम हो गई हैं, आपके समय में तो बहुत ज़्यादा।
जरूरत ही नहीं, जब डकैत सारे बीजेपी में घुस जाएँगे तो गतिविधियाँ वहाँ थोड़ी बेहड़ में थोड़ी बचेंगी, फिर यहाँ राजनीतिक पार्टी में होने लगी ना गतिविधियाँ,
नहीं, पर ये है कि लॉ एंड ऑर्डर के मामले में पहले से कहते हैं कि ज़्यादा अच्छी स्थिति है।
सवाल ही नहीं उठता है। कहाँ से ज्यादा अच्छी स्थिति, वो खुद ही बता। मैंने जिन घटनाओं का जिक्र किया उनमें से एक भी घटना अगर असत्य हो तो आप बताइए। क्या भोपाल में एसपी नहीं पिटा जिसकी आँख फूट गई होती? क्या मुरैना में एसपी की हत्या नहीं हुई? क्या मध्य प्रदेश में एक दर्जन से अधिक जगह पर माइनिंग माफिया ने उन अधिकारियों को मारने की कोशिश नहीं की? क्या मध्य प्रदेश में चार हजार से ज्यादा कर्मचारियों के साथ मारपीट की घटनाएँ नहीं हुई शिवराज सिंह के राज्य में? तो ये सब चीजें लॉ एंड ऑर्डर को दर्शाती हैं कि कानून व्यवस्था कहाँ खड़ी है।
कांग्रेस इस बार दावे कर रही है कि उनके यहाँ कोई गुटबाजी नहीं है, उनके यहाँ किसी तरीके के मतभेद नहीं है, सारे नेता एक मंच पे हैं। ये आप भी मान रहे हैं पूरी तरीके से।
जी।
जब सारे नेता एक मंच पे हैं तो ये बार बार शक्ति प्रदर्शन क्यों करना पड़ रहा है?
कहाँ पे?
हर जगह हर सभा में सारे नेताओं को रहना जरूरी
नहीं नहीं नहीं, अब लोग, अब, अब बड़ी मुश्किल है, जब सारे नेता हर जगह नहीं इकट्ठे हो रहे थे तब आप लोग कह रहे थे अरे भाई आप लोग इकट्ठे ही नहीं हो रहे हो, तब हम लोगों को ये मुसीबत थी कि इकट्ठे नहीं हो रहे। अब जब हम लोगों ने प्लान किया कि संभागीय सम्मेलन पे सारे नेता जाएँगे तो अब गजब हो गया, बोले साहब आप सब नेता एक जगह अब, अब नहीं तो एक सुर में बोले, सबने बीजेपी के खिलाफ बोला है, सबने केंद्र सरकार की जो अच्छी योजनाएँ उनके बताई, सबने बीजेपी की कमियाँ बताई हैं।
पर वहां वो बोल तो विपरीत स्वर में रहे हैं, तो फिर क्यों नहीं कह रहे कि कांतिलाल भूरिया जी मुख्यमंत्री बनेंगे?
मुख्यमंत्री तो बनेगा ही कांग्रेस का यहाँ। तो आदिवासी हैं।
कांतिलाल जी को प्रोजेक्ट क्यों नहीं करते?
देखो एक बात बताएँ, कांग्रेस अध्यक्ष पहले भी मुख्यमंत्री बनता रहा है, दिग्विजय सिंह जी बने, वोरा जी बने, तो भूरिया जी भी बन सकते हैं। दूसरी बात, भूरिया जी केंद्रीय मंत्री पद छोड़ के आए। तीसरी बात, कांग्रेस में कभी पहले मुख्यमंत्री का फैसला नहीं होता है। भूरिया जी भी नहीं कह रहे कि मेरे को मुख्यमंत्री बनना है, वो तो ये कह रहे हैं कि हमको जिताना है, जीतने के बाद हाईकमान जो तय करेगा वो मुख्यमंत्री बनेगा।
नहीं, अभी तो उन्होंने कहा कि मैं दावेदार हूं साहब और बनूँगा।
हाँ तो ठीक, तो दावेदार वाली बात अलग हो गई, मैंने ये नहीं कह दिया कि मैं ही बनना है। कांग्रेस को पहला काम देखो, केंद्रीय मंत्री पद छोड़ के आए, वो इसके लिए आए कि मैं कांग्रेस को जिताऊं। इतना निष्ठावान आदमी जब मध्य प्रदेश में कैबिनेट मंत्री थे सीनियर पोजीशन में, तब बोला, बोले चलिए आप लोकसभा लड़िए, बेचारे ने यहाँ इस्तीफा दिया, लोकसभा लड़ गए, लोकसभा लड़ गए तो लोकसभा जीतने लगे, दिल्ली में मंत्री बन गए, कैबिनेट मंत्री बन गए। तब कहा गया, बोले अब आप यहाँ से जाइए, मध्य प्रदेश में कांग्रेस को जिताइए, तो यहाँ आके कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए, बेचारे यहाँ लगे गली गली घूम रहे हैं।
तो निश्चित रूप से उनका राइट तो पहला बनता ही है, उनकी लीडरशिप में चुनाव हो रहे हैं, दस साल बाद उनकी लीडरशिप में जब कांग्रेस आएगी तो उनका हक बनता है, तो बिल्कुल उनका दावा अपनी जगह सही है। लेकिन फिर भी विधायकों के बहुमत आने के बाद विधायकों की राय से हाईकमान तय करता है और हाईकमान तय करेगा।
तो फिर सत्यव्रत चतुर्वेदी जी ने, बाकी कमलनाथ जी ने ये क्यों कहा कि ज्योतिरादित्य बन सकते हैं साहब सीएम?
नहीं, देखिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को सीएम बनाने के लिए उन लोगों ने जो कहा, उनकी योग्यता बताई कि ये मुख्यमंत्री बनने के योग्य हैं, इनको मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। तो इसमें क्या बुराई है? ये तो नहीं कह दिया कि बुराई जी भूरिया जी नहीं बनेंगे, अब यही बनेंगे। हमारे यहाँ तो ऑप्शन खुला है, भूरिया जी भी बन सकते हैं, सिंधिया जी भी बन सकते हैं, अजय सिंह जी भी बन सकते हैं, कमलनाथ जी भी बन सकते हैं। उन्होंने ये भी तो कहा है कि अगर हाईकमान कहेगा तो मैं मुख्यमंत्री बन जाऊंगा, तो कोई भी बन सकता है जिसको हाईकमान कह देगा। कांग्रेस में हाईकमान का डिसीजन फाइनल होता है।
दिग्विजय सिंह जी बनेंगे कि नहीं?
नहीं, कांग्रेस हाईकमान कह देगा वो बन जाएगा। अगर उसने कह दिया सुरेश पचौरी जी तो वो बनेंगे, हाईकमान ने कह दिया सत्यदेव कटारे जी तो वो बनेंगे, हाईकमान ने कह दिया कि नहीं वोरा जी को जाना है तो वो बनेंगे, हाईकमान ने कह दिया प्रकाश तिवारी जी को जाना है तो वो बनेंगे।
नहीं तो यहाँ फिर लोकतंत्र कहाँ रह जाता है?
पहला कांग्रेस जीतेगी, फिर विधायकों की राय के बाद हाईकमान कहेगा, तो उसमें कहीं ना कहीं विधायकों की राय का महत्व है, जो अंडरस्टूड है और जो अंडरग्राउंड रहता है, पर बगैर विधायकों की राय के हाईकमान कोई राय नहीं देता है।
तो कार्यक्रम Cross Fire में आज इतना ही। अगली बार किसी नई शख्सियत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।